तीन चार दिन लगातार बारिश होने के बाद प्लांट्स हो जाते हैं डैमेज, खास करके Rose Plant. तो हेवी रेनफॉल के बाद हम Rose Plant की क्या केयर कर सकते हैं वही बताने वाली हूँ इस वीडियो के दौरान। प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखना और अच्छे लगी तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए हो तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। पहले तो इन सारे Rose Plant में जितने भी सारे येलो पत्ते हैं, जिस पत्ते पर ब्लैक स्पॉट आ गए हैं, die back आ चुके हैं जो स्टेम पर, उस सभी को कट करके क्लीन कर देना है। और ये जो कलियां मैं कट कर रही हूँ, ये कलियां खिलेंगे नहीं क्योंकि ये गलने लगे हैं। कुछ जो फ्लावर्स है वो झड़ चुके हैं, कुछ फ्लावर्स है जो पूरे तरह से खिले नहीं है। और जिस पत्ते पर इस तरह से देखिए ब्लैक स्पॉट आ गए हैं उसको भी हमें क्लीन कर देना है। इधर मैंने लिया है रेडियोमिल गोल्ड फंगिसाइड। आपके पास नहीं है तो आप सब फंगिसाइड यूज़ कर सकते हो। तो पहले हमें क्या करना है, मिट्टी पर एक चम्मच फंगिसाइड पाउडर इस तरह से छिड़क देना है। मैंने कितने छोटे चम्मच की यूज़ कर रही हूँ आप देख ही सकते हो। और रेडियोमिल गोल्ड जो फंगिसाइड है वो रूट पर बहुत अच्छे काम करते हैं, खास करके Rose Plant पर, इसीलिए मैं यूज़ करती हूँ। और फंगिसाइड देने के बाद ऊपरी हिस्से की जो मिट्टी है उसे थोड़ी सी गुड़ाई कर देना है, हल्के से गुड़ाई करना है, ज़्यादा नहीं करना है क्योंकि मानसून सीजन में रूट की ग्रोथ बहुत अच्छे होते हैं। अगर हम ज़्यादा गुड़ाई करें तो रूट कट हो सकते हैं और प्लांट डैमेज हो सकते हैं। गुड़ाई करने के बाद अगर मिट्टी गीले हो तो हमें पानी नहीं देना है, अगर सूखे हो तो थोड़े से पानी दे देना है। अगर आपकी प्लांट की स्टेम से इस तरह से छिलके निकल कर आ रहे हैं, देख सकते हो, तो क्या करना है, आपकी स्टेम जो है, प्लांट की जो स्टेम है उसको बहुत अच्छे से क्लीन कर लेना है। अगर आप क्लीन नहीं करोगे तो आपकी जो प्लांट है उसकी उस पर फंगस अटैक हो सकते हैं और प्लांट धीरे धीरे डैमेज हो सकते हैं। इस तरह से स्टेम को क्लीन करने के बाद उस पर एक फंगिसाइड की लेप लगा देना है। मैं इधर साफ फंगिसाइड यूज कर रही हूँ और जो ग्राफ्टेड एरिया है उस पर भी फंगिसाइड की एक बहुत अच्छे से लेप लगा देना है और उसके बाद उसे बहुत अच्छे से सुखा लेना है। इसे हमारा जो प्लांट है वो बच जाएंगे, उस पर किसी तरह की भी फंगल अटैक नहीं होंगे। उसके बाद एक लीटर पानी में एक ग्राम फंगिसाइड पाउडर मिक्स करके सारे प्लांट में बहुत अच्छे से स्प्रे कर देना है। आज की वीडियो यहीं तक।